हेलो गाइस, मैं पवन चौधरी। आज की इस वीडियो के अंदर और ही बड़ी वैकेंसी लेके आए हैं। नर्सिंग प्रोफेशन की जो बोलते हैं हायर पोस्ट, यानी लेवल के अंदर भी बड़ी, सैलरी के अंदर भी बड़ी और पोस्टें रहती है कम, उसी के बारे में बात करेंगे। वैकेंसी है AIIMS Rajkot के अंदर, बिल्कुल से परमानेंट वैकेंसी है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चौंतीस तरह की इसके अंदर पोस्टें हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स की, जिसके अंदर कुछ अपनी नर्सिंग वाली है वो अलग अलग हम आपको बता देंगे। शुरुआत में आपको बताएंगे कि कितनी पोस्टें हैं, उसके बाद उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फॉर्म भरने की ड्यूरेशन, फॉर्म भरने की फीस, एज क्राइटेरिया सब बता देंगे। ओके, आज ही लेटेस्ट अपडेट, आज सात दस दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है इसका। और यहाँ पे मैं फटाफट से, क्योंकि इसकी पेज बहुत ज़्यादा हैं तो मैं जल्दी जल्दी से यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे जो अपनी पोस्टें हैं उसकी बात करता हूँ सबसे पहले। ये यहाँ पे पोस्टें बता रहा हूँ, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह बाद में बताऊँगा। दो नंबर पे देखिएगा, ANS की पोस्ट है। ओके, ग्रुप बी के अंदर आती है। लेवल नाइन्थ के अनुसार आपकी वन लाख, मतलब डेढ़ लाख के आसपास आपकी सैलरी अनुमानित बनती है। जनरल की पोस्टें हैं जिसके अंदर S C S T O B C वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है क्योंकि अनरिजर्व कैटेगरी है, इसके अंदर आपको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक तो है दो नंबर पे। ओके, नेक्स्ट अपन अपनी बात करते हैं तो अदर पोस्टें हैं वो कौन सी है। एक जगह और पोस्टें थी अपनी, वो भी देख लेते हैं क्योंकि काफ़ी सारी पोस्टें हैं तो यहाँ पे देखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है कि लेबोरेटरी टेक्नीशियन की भी है, ऊपर आप देख सकते हो छब्बीस नंबर पे। ओके, इसके अंदर भी सिक्स लेवल के अनुसार सैलरी मिलने वाली है आपको। और यहाँ पे देखिएगा योगा इंस्ट्रक्टर और नेक्स्ट ईयर की है स्टाफ नर्स ग्रेड फर्स्ट, यानी SNO की पोस्टें मैं बोल सकता हूँ। ग्रुप बी के अंदर आती है, ग्रेड पे पे लेवल नाइन एट रहने वाला है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं, 58 पोस्ट हैं, तो इसके अंदर आप अप्लाई इजीली कर सकते हो। और इसके अंदर कैटेगरी वाइज अलग अलग दे रखी है, जैसे कैटेगरी ये जनरल की है तो जनरल के अंदर 21 फीमेल और 5 मेल लेंगे। ओके, और इसके अंदर 12 फीमेल और 3 मेल लेंगे। ये जो पता है आपको, ये सिक्स एफ और टू एम क्यों लगा रखा है, सिक्स फीमेल है और टू मेल है। ये पोस्टें अलग अलग इन्होंने रिजर्व कर रखी है। जैसे यहाँ पे टोटल अट्ठावन पोस्टें हैं तो छियालीस पोस्ट ओनली फॉर फीमेल की भरी जाएगी और बारह पोस्ट ओनली फॉर मेल की भरी जाएगी। स्टाफ नर्स ग्रेड फर्स्ट की है ये। ओके, और AIIMS Rajkot के चार परसेंट हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन मिलेगा, वो पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट्स को मिलेगा। Okay, age criteria same to same रहने वाला है, वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इसके अंदर रिजर्वेशन जो कैटेगरी वाइज जो भी मिल रहा है वो सबको आ, मिलेगा, इसके अंदर भी कोई इश्यू नहीं आएगा। आ, अभी आपने बात कर लेते हैं, कहाँ गई अपनी पोस्टें, just wait. Assistant nursing superintendent चार नंबर पे देखोगे आप तो इसके अंदर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह बता देता हूँ मैं फटाफट से आपको। यहाँ पे देखो BSc post basic, BSc MSc हर एक को अप्लाई कर सकता है, but BSc post basic BSc के बाद में छः साल का 200 बेड के हॉस्पिटल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर आपके पास एमएससी होना चाहिए। इक्कीस से पैंतीस साल तक आप अप्लाई कर सकते हो और एज रिलैक्सेशन भी आपको इसके अंदर मिलेगा। नेक्स्ट अपनी लास्ट एस एन ओ वाली या स्टाफ नर्स ग्रेड फर्स्ट की वैकेंसी है, उसके डिटेल्स देख लेते हैं थोड़े से, फिर आपको बताते हैं। ये देखिएगा, ये थर्टी सेवन नंबर पे नर्सिंग सिस्टर की फर्स्ट ग्रेड की और इक्कीस से पैंतीस साल एज है, बीएससी चार साल की, पोस्ट बेसिक बीएससी, एमएससी आपने किसी भी स्टेट से कहीं से कर रखे है, कोई इश्यू नहीं है, बट तीन साल का सौ बेडेड हॉस्पिटल का आपके पास एक्सपीरियंस वगैरह हो तो ये एलिजिबिलिटी इसके अंदर आप रखते हो। ओके, इसके अंदर तीन हज़ार रुपये फीस रहेगी। किस किस की रहेगी? ओबीसी और जनरल के कैंडिडेट्स के लिए तीन हज़ार फीस, एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए पंद्रह सौ रुपये फीस रखी गई है। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे how to apply का है, तो आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा, इसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि AIIMS की तरह ही आपको भरना है। सीबीटी होगा, जिसका एग्ज़ाम सेंटर है वो राजकोट, अहमदाबाद, दिल्ली और मुंबई रखा जाएगा। वहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा, एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग दे रखा है, एज रिलैक्सेशन का दे रखा है और बहुत सारी इसके अंदर चीज़ें दे रखी है, उनको बताने की ज़रूरत नहीं है शायद हमें आपको। देखिएगा हर एक कैटेगरी में अलग अलग निचोड़ दे रखा है कि कितना रिजर्वेशन किसको कैसे कैसे मिलेगा। जैसे किसी ने मिलिट्री में कोई है उनका पेरेंट्स वगैरह, तो उनके रिगार्डिंग भी अलग से छूट मिलने वाली है, तो वो डिटेल्स है वो हम यहाँ पे नहीं बताएंगे आपको। यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया दे रखा है, जनरल चालीस percent, O B C non criminal और पैंतीस percent, S C S T P W D तीस परसेंट आपका क्राइटेरिया पूरा होना चाहिए। ओके, इसका फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो आज सात दस को ये नोटिफिकेशन आया है, तो सात ग्यारह तक आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, यानी छः ग्यारह तक आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, क्योंकि तीस दिन उन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर दिए हैं। ऐसे तो ये बहुत बड़ा है पीडीएफ, ऐसे चलता ही रहेगा। बाकी बेसिक बड़ी बड़ी चीज़ें हैं वो हमने आपको बता दी। किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, कॉन्टैक्ट करना हो तो इस पे कॉन्टैक्ट करके आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो सोल्व करवा सकते हो। ओके, और कुछ ज़्यादा है नहीं, बाकी सिलेबस वगैरह और भी बहुत सारी चीज़ें दे रखी है। पीडीएफ आपको हम शेयर कर देंगे ग्रुप्स के अंदर, टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, टेलीग्राम का ग्रुप, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, फेसबुक, सबका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, वहाँ से जाके आप हमसे जुड़ जाना। ओके, तो काफ़ी बड़ी वैकेंसी है और काफ़ी बड़ी सैलरी है और परमानेंट वैकेंसी है, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप इसके अंदर ज़रूर ज़रूर से अप्लाई कर सकते हो। ओके, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा क्राउड नहीं होगा, भीड़ नहीं होगी। क्यों नहीं होगी कि इतने एक्सपीरियंस वाले लोग ज़्यादातर नहीं मिलेंगे इनको। ओके, तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। Thank you, bye bye.